सच साहस सरुकार कोंग्रेस और बीजेपी ने गुजरात में जीत का दावा किया है दरसल गुजरात में दूसरे चरन में 14 जिलों की 93 विधानसभा सीटों पर मद्दान होना है और दूसरे चरन में 833 प्रत्याशियों की किस्मत दाव पर लगी हुई है और 5 दिसंबर को दूसरे चरन के लिए म बीजेपी को 51 सीटों पर जबकि कॉंग्रेस को 49 सीटों पर जीत मिली थी गॉर्टलब है कि इससे पहले गुजरात विधानसभा चनाव के पहले चरन में 89 सीटों पर 1 दिसंबर को मद्दान हुआ था और पहले चरन में 788 प्रत्याशियों की किस्मत EVM में बंद हो चुकी है जानकारी के लिए आपको बता दे कि गुजरात में 182 विधानसभा सीटे हैं जिसमें 13 अनुसूचित जाती 27 अनुसूचित जन जाते के लिए आरक्षित है और इस बार राज की 182 विधानसभा सीट के लिए कुल 1621 उमीदबार चुनावी मैदान में है आठ दिसंबर को गुजरात विधानसभा चुनाव के नतीजे आएंगे ऐसे में गुजरात विधानसभा चुनाव के लिए इस बार बीजेपी और कॉंग्रेस के साथ-साथ आम आदमी पार्टी ने भी पूरी ताकत जोग दी है बीजेपी की ओर से तो खुद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कई रैलियों को संबोधित किया पीए मोदी ने गुजरात विधानसभा चुनाव में बीजेपी के लिए अपने प्रचार के समापन के साथ 31 से अधिक रैलियों को संबोधित किया और तीन बड़े रोडशो का नेत्रत्व किया समझने वाली बात है कि पीए मोदी के जनसंपर्क अभियान का एक प्रमुक आकरशन एहमदाबाद में उनका रोडशो था जिस्त देश में सबसे लंबा बताया गया है जो कि 50 किलो मीटर का था जिसमें 10 लाग से ज्यादा लोग शामिल हुए थे फिलहाल ये तो 8 दिसंबर को वोटों की काउंटिंग के बाद ही पता चलेगा कि गुजरात में कौन सीएम की कुरसी पर बैठेगा खास रिपोर्ट में बस इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों के देखते रहें ये प्राइम टीवी